हेलो गाइस, तो आज अपन पढ़ने वाले हैं metabolism ऑफ amino acid, ठीक है। तो metabolism ऑफ amino acid, जो amino acid का होता है वो metabolism कैसे होता है मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। देखो पहले क्या होता है, जो amino acid होता है, amino acid जो होता है वहाँ से अमाइनो ग्रुप का क्या हो जाता है, रिमूव हो जाता है, फिर convert into the ammonia and फिर the urea, and the urea जो होता है यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट आउट कर दिया जाता है। देखो metabolism ऑफ amino acid का मतलब है amino acid से रिमूव होना, किसका, अमाइनो ग्रुप का, और फिर किस में कन्वर्ट हो जाना, अमोनिया में। फिर अमोनिया में कन्वर्ट होने के बाद वो अमोनिया जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, Urea में, और Urea को यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट आउट कर देना, यही क्या है, amino acid का metabolism है, ठीक है। अब इसमें दो स्टेप शामिल है वो मैं आपको बताता हूँ। इसमें है पहली स्टेप जो होती है वो ट्रांस एमाइनेशन होती है, यानी अमाइनो ग्रुप का क्या होना, ट्रांसफर होना। फिर डी एमाइनेशन होता है, फिर अमोनिया ट्रांसपोर्ट होता है, फिर अमोनिया ट्रांसपोर्ट होने के बाद किसका, Urea का फॉर्मेशन होता है जो कि एक्सक्रीट आउट कर दिया जाता है, कहाँ से, बॉडी से। तो ये क्या है, amino acid का metabolism की जो चार प्रोसेस होती है, है ना। अब मैं बात करूँ ट्रांस एमाइनेशन की, तो ट्रांस एमाइनेशन में क्या होता है, देखो ट्रांस एमाइनेशन जो होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया और साइटोप्लाज्म में होता है। साइटोप्लाज्म में लीवर की, किडनी की साइटोप्लाज्म में यह अपन को ट्रांस एमाइनेशन जो प्रोसेस है वो अपन को देखने को मिलती है, और ये कहाँ पर मेनली तो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है ना। अब देखो ट्रांस एमाइनेशन का मतलब क्या है, ट्रांसफर होना। अब ट्रांसफर होना कैसे होगा, अमाइनो ग्रुप का ट्रांसफर कैसे होगा, देखो ये कोई amino acid है, इसमें क्या है, amino acid होता है, इसमें एन एच टू ये अमाइनो ग्रुप होता है। इस अमाइनो ग्रुप का क्या हो जाना है, यहाँ से ट्रांसफर हो जाना, अमाइनो ग्रुप यहाँ से ट्रांसपोर्ट हो जाता है, क्या हो जाता है, ट्रांसफर हो जाता है। अब ट्रांसफर हो गया, ये क्या है, कीटो ग्रुप है। अब यहाँ पर एक कीटो ग्रुप भी उससे जुड़ा हुआ है, तो ये किसमें ट्रांसफर हो जाएगा, यहाँ पर आर वन है, यहाँ पर आर टू है, तो ये आर वन से जो अमाइनो ग्रुप है वो किसमें चला जाएगा, आर टू में चला जाएगा। यही क्या है, ट्रांस एमाइनेशन है। तो ट्रांस एमाइनेशन का मतलब क्या है कि ट्रांस एमाइनेशन का मतलब है, ट्रांस एमाइनेशन का मतलब है कि amino acid में से अमाइनो ग्रुप का कहाँ पर ट्रांसफर हो जाना, कीटो ग्रुप में हो जाना, और क्या बना लेना, कीटो एसिड का फॉर्मेशन कर लेना। यही क्या है, ट्रांस एमाइनेशन की प्रोसेस होती है। अब अपन ने बात की, देखो amino acid भी है, इसमें कीटो ग्रुप भी है, यानी amino acid यानी प्रोटीन, और ये क्या है, कार्बोहाइड्रेट, यानी कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन के बीच में जो लिंक, इंपॉर्टेंट लिंक प्रोवाइड करने का काम कौन करता है, सर, ट्रांस एमाइनेशन प्रोसेस करती है। तो ट्रांस में जो एमाइनेशन होती है वो amino acid को किसमें कन्वर्ट कर रही है, कीटो एसिड में कन्वर्ट कर रही है, है ना। ये ट्रांस एमाइनेशन प्रोसेस में क्या हो रहा है, amino acid किसमें कन्वर्ट हो रहा है, किस कीटो एसिड में। तो ये प्रोटीन और जो कार्बोहाइड्रेट है उसके बीच में एक इंपॉर्टेंट लिंक प्रोवाइड करने का काम करती है, है ना। अब देखो, अब, अब आता है डी एमाइनेशन। दूसरी प्रोसेस क्या आती है, डी एमाइनेशन। डी एमाइनेशन का मतलब है अमाइनो ग्रुप का क्या होना, हट, मतलब वहाँ से डी हट जाना, ठीक है। क्या होता है डी एमाइनेशन का मतलब है कि जो अल्फा अमाइनो ग्रुप है, यानी क्या है अल्फा अमाइनो ग्रुप, अल्फा क्यों, क्योंकि यहाँ पर पहले कार्बन पे जुड़ा हुआ है, यानी अल्फा जो अमाइनो ग्रुप है उसका क्या हो जाना, रिमूव हो जाना, कहाँ, किसके रूप में, अमोनिया के रूप में, किसके रूप में, अमोनिया के रूप में, वही क्या है डी एमाइनेशन। अमोनिया के रूप में क्या हो जाना सर, अम, इसका अमाइनो ग्रुप का क्या हो जाना, यहाँ से डी एमाइनेशन हो जाना, यानी रिमूव हो जाना, वही क्या है कहलाता है, डी एमाइनेशन कहलाता है। देखो यहाँ पर क्या था, ये अमाइनो ग्रुप था, ये अमाइनो ग्रुप यहाँ से रिमूव कर दिया, रिमूव करते ही क्या बना लिया, अमोनिया बना लिया। तो अमाइनो, अमोनिया के रूप में क्या हो जाना सर, रिमूव हो जाना, किसका, अमाइनो ग्रुप का, वही डी एमाइनेशन कहलाता है। और डी एमाइनेशन दो टाइप का होता है, ऑक्सीडेटिव डी एमाइनेशन और नॉन ऑक्सीडेटिव डी एमाइनेशन, ठीक है।
अब अगली प्रोसेस की बात करें तो अगली प्रोसेस थी अमोनिया ट्रांसपोर्ट। तो अमोनिया का ट्रांसपोर्ट होगा, अमोनिया बना लिया अपन ने। अब अमोनिया मेनी जो अमोनिया होता है वो प्रोड्यूस करता है मेनी टिश्यू, बहुत सारे अपनी बॉडी में टिश्यू होते हैं, अमोनिया को क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। अब अमोनिया प्रोड्यूस हो गया तो ट्रांसपोर्टेड करना पड़ेगा अपन को कहाँ पर, लीवर में। क्यों क्यों करना पड़ेगा, क्योंकि वो क्या होता है, टॉक्सिक होता है। क्या अमोनिया हमारी बॉडी के लिए क्या है, टॉक्सिक है, इसलिए वो मेनी टिश्यू ने क्या किया, फॉर्म कर लिया अपने अपने देखा भी डीएमिनेशन में कि अमोनिया फॉर्म हो रहा है, तो अमोनिया बहुत सारे टिश्यू में फॉर्म हो रहा है और अपनी बॉडी के लिए क्या है, टॉक्सिक टॉक्सिक है, टॉक्सिक सब्सटेंस है, इसको ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा कहाँ पर, लीवर में, विदाउट एनी टॉक्सिसिटी के। और मेन साइड जो metabolism की होती है अमोनिया की, वो कहाँ क्या होती है सर, लीवर होती है, और लीवर में ही इसका मेन metabolism देखने को मिलता है किसका, अमोनिया का। अब देखो ट्रांसपोर्ट फॉर्म ऑफ अमोनिया की बात करें तो देखो ग्लूटामेट है, ग्लूटामीन है और एलेनिन है, यानी तीन फॉर्म जो है ट्रांसपोर्ट करने का काम करती है किसको, अमोनिया को, कहाँ पर, लीवर में। अब वो देखो कौन कौन सी ग्लूटामेट। ग्लूटामेट की बात करें उसकी जो कंसंट्रेशन होती है, उसकी अगर अपन कंसंट्रेशन की बात करें अदर amino acid की तुलना में तो टेन फोल्ड हायर होती है, कहाँ पर, ब्लड में, देन अदर amino acid की तुलना में। अदर amino acid की तुलना में बात करें तो इस जो ग्लूटामेट amino acid है उसकी जो आ, क्या होती है मात्रा, कंसंट्रेशन होती है वो क्या होती है ब्लड में टेन फोल्ड हायर होती है। इसलिए क्या है, मेजर कैरियर है, मेजर कैरियर, और ये क्या करता है, वेरियस ऑर्गन से, वेरियस ऑर्गन से अमोनिया को लीवर में ट्रांसफर करने का काम करता है ग्लूटामेट, ठीक है, ये मेजर कैरियर है। अब अगला जो बात करें ग्लूटामाइन, ग्लूटामाइन की बात करें तो very sensitive to ammonia. Ammonia से क्या होता है, वेरी सेंसिटिव होता है। क्यों होता है, क्योंकि ये ब्रेन से क्या करता है, जो अमोनिया होता है उसको लीवर में डालने का काम करता है। अब देखो ब्रेन से अगर ये ट्रांसपोर्ट करेगा लीवर में किसको, अमोनिया को, तो ब्रेन एक क्या है, अपन जानते हैं सेंसिटिव ऑर्गन है, तो वहाँ पर अमोनिया टॉक्सिसिटी होने की बहुत ज़्यादा चांस है, इसलिए वो वेरी सेंसिटिव होता है अमोनिया से। और ये क्या करता है, जो ग्लूटामाइन है फिर क्या करता है, रिलीज करता है इनटू द ब्लड में रिलीज होता है, फिर देन द कैरिड करता है टू लीवर में, फिर लीवर में जाता है और एंड कन्वर्ट ग्लूटामेट में कन्वर्ट हो जाता है। तो क्या करता है, जो ग्लूटामाइन है वो रिलीज होता है इनटू द ब्लड में, क्या हो जाएगा, रिलीज हो जाएगा, रिलीज कर देगा किसको, अमोनिया को। फिर ये कैरियर कैरियर करेगा कहाँ पर, लीवर में कैरियर कर देगा, फिर कन्वर्ट कर देगा इसको, इसको ग्लूटामेट में, ग्लूटामेट उसको ट्रांसपोर्ट कर देगा। ग्लूटामेट क्या कर देगा, ट्रांसपोर्ट कर देगा वेरियस ऑर्गन से कहाँ पर, लीवर में, क्योंकि मेजर मेजर कैरियर था तो ग्लूटामाइन में किसमें चेंज हो जाएगा, ग्लूटामेट में, और ग्लूटामेट क्या कर देगा, लीवर में भेजने का काम कर देगा। अब अगली बात करें एलेनिन। एलेनिन जो होता है वो फ्रॉम मसल से, वो क्या करता है, मसल्स से क्या करता है, जो अमोनिया है उसको क्या करता है, लीवर में ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। कहाँ से, मसल्स से। और ये क्या करता है, पायरुवेट रिलीज करने का काम करता है, फिर अमोनिया में चेंज होता है, फिर अमोनिया से क्या बन जाता है, यूरिया बन जाता है, और लास्ट में यूरिया साइकिल चलता है, जो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। तो जो यूरिया साइकिल होता है, यूरिया साइकिल में क्या होता है, यूरिया फॉर्म होगा, यूरिया फॉर्म होगा और उसको यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट आउट कर दिया जाएगा। यही क्या है, metabolism ऑफ amino acid है, ठीक है।